आई वी एम हेलो सौरब कैसे हैं आप बस बढ़िया प्राने तुम बताओ सौरब आज एक विशय पे मुझे आपसे चर्चा करनी थी अभी आपने देखा होगा पिछले एक दो साल में जो वैज्यानिक है उनका और समाज का थोड़ा एक अजीब सा रिष्टा रहा है मतलब कि जैसे एक तरफ तो साइंस और साइंस दानों की बहुत प्रशन सा हुई है क्योंकि आप देख लेजिए कोविड वैक्सीन वगेरा जो आई है तो एक बहुत ही मतलब रेवोलुशनरी चीज हुई थी तो एक तो काफी प्रशन सा हुई है और दूसरी और काफी आलोचना भी चल रही है कई लोग साइंस के एक्सपर्टीज से थोड़े ऊप चुके है सब लोग अपने आपको एक्सपर्ट समझते है फिर ऐसा भी हुआ है कि साइंस दानों की ये भी आलोचना हुई है कि जैसे जो चीन में शायद जो वुहान वायरोलोजी इंस्टिट्यूट से कुछ कनेक्शन था या नहीं था वो पता नहीं पर साइंस के काफी जो इस्टैबलिश्ट रिसर्चर्चर्स हैं उन्होंने पहले ही उस थियरी को नकार दिया था तो फिर उसके उपर भी थोड़ी आलोचना हुई तो मुझे लगा इसी विशे पर थोड़ा और गहरा समझते हैं कि साइंटिफिक मेथर्ड साइंस होता क्या है कैसे किया जाता है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि काफी क्लियर है काफी लोगों को तो आपको क्या लगता है इस विशे के बारे में बहुत बढ़िया मतलब जो एकदम जिसको कहते हैं कि हमारी रोज की जिंदगी से जुड़ा हुआ विशे है और इस से इसको लेकर कि काफी लोगों के मन में बड़े सारे जिसको कहते हैं खासकर फिछले 10-20 साल में भर्म बहुत ज्यादा फैल गाए कि साइन्स जो है वो भी साइन्स पी एक तरीका है ऐसा और भी बड़े सारे तरीके हैं तो जैसे कोई पाच्छे तरीके हैं सच ढूड़ने के जैसे भगवान को ढूड़ने के 10 तरीके होते हैं वैसे साइन्स पी एक तरीका है और यह हिंदुस्तान में बड़ा अपील करता है क्योंकि truth is a pathless land यह तो कृष्णा मूर्ती जी कही गए है तो जब सच जुड़ने की कोई रहा ही नहीं है तो फिर आगे क्या बोलना ठीक है तो मुझे लगता है कि science को और हम लोग काफी हर चीज़ को spirituality से जोड़ वरना हम जाल में फसके कोई फिर मकड़ी आके पकड़ खा जाएगे हम तो इसी लिए उसको गलत प्रूव करने के लिए हमको एक असली scientist को लाना पड़ेगा तो इसी लिए इस बार इस पुल्याबाजी में हमसे जुड़ रहे हैं निहार शाह निहार असिस्टेंट प्रोफेसर है कानेगी मेलन युनिवरसिटी में computer science और machine learning department में और काफी फोडू इंसान है वो मैं उनको college से जानता हूँ और उन्होंने काफी research किया है machine learning और scientific process, peer review वगेरा के बारे में तो मैंने सोचा निहार को ही बुलाते हैं और उनसे ही समझते हैं असली science के बारे में तो निहार बहुत-बहुत स्वागत है आपका पुल्यावाजी में नमस्कार प्रणे, नमस्कार सारव और बहुत धन्यवाद मुझे निमंत्रंट देने के लिए यहां पर बिल्कुल तो एकदम शुरू करते हैं निहार शुरुआत से तो एक तो हमारे school में science एक विशय की तरह समझाय जाता है तो science एक विशय है और history और geography science नहीं है ऐसे हमारी धारना हो जाती है तो ये भी गलत बात है सब कुछ science से ही सीखते है तो इसलिए मुझे लगा हम लोग शुरुआत यहीं से करते हैं कि जो विज्ञान को हम लोग की जो प्रक्रिया होती है वो क्या होती है वहां से शुरुआ करते हैं तो ये एपिसोड हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं विज्ञान के पीछे के विज्ञान की क्या है यह साइन्टिफिक मेथर्ड साइन्टिफिक प्रक्रिया या फिर science का तरीका जी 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 सो एकदम बेजिक तरह से समझे तो scientific मेथर्ड में सबसे पहले आप मान पहले एक hypothesis लिखेंगे तो hypothesis मतलब एक कोई सवाल जो एकदम स्पष्ट तरह से लिखा जाए जैसे कि आप कहेंगे कि यह वाली वैक्सीन से इतना antibodies आते हैं या यह वैक्सीन से antibodies नहीं आती हैं उस तरह से एक स्पष्ट सवाल लिखेंगे और फिर आप प्रयोग करेंगे और जो करते हैं उसमें बहुत ध्यान रखना चाहिए कि इस प्रयोग से आपका जो hypothesis है उसके बारे में जानकारी मिले अब प्रयोग करेंगे प्रयोग से कुछ आकड़े आएंगे उस आकड़े से अब आपको hypothesis के बारे में जानकारी मिलेगी तो या तो ऐसा होगा कि वो आपके hypothesis को सहारा देंगे तो उससे क्या होगा आपको hypothesis पे ज्यादा विश्वास होगा या ऐसा होगा कि वो आकड़े hypothesis के खिलाफ होंगे विपरीत होंगे तो उससे आपको पता चलेगा कि शायद hypothesis सहीं नहीं है और जब अगर ऐसा हुआ तो आप फिर से वापस जाएंगे देखेंगे कि अच्छा क्या गलत हो सकता है मेरे hypothesis में फिर नया hypothesis बनाके यह प्रक्रिया फिर से करेंगे यह सबसे जो basic भाग है scientific method का इसको अगर मैं कोशिश करूँ और simple तरह से करने का एक example लेके तो बोल सकते हैं ऐसा क्या कि जैसे हमको एक अनुमान लगाएंगे मानलो हम रूणना चारें कि मेरे घर से दूसरा घर कितना दूर है तो मैं ऐसे एक अनुमान लगाओं कि लग रहा है कि 15 feet दूर है उसके बाद में मैं इंच टेप लेके ना पलूं कितना दूर है वो शायद 14 feet हो सकता है कि 16 feet हो सकता है पता चल जाएगा मेरा अनुमान सही है या गलत था इसमें तो कोई दो राए नहीं है कि वो जो दिस्टेंस है वो तो ही लेकिन मैंने कुछ अनुमान लगाया अपने अंदाजे से वो अंदाजा ठीक निकला तो मैं बोलूगा कि ठीक है और अगली बार मैं अपना अंदाजा करेंट कर लूगा तो यह एक तरीके का बहुत ही होती है और नहीं है तो अगर हमने शुरू में एक दम क्लियर नहीं करके बोला तो हम खुदी को जुटलाना बड़ा आसान हो जातां है ज्सक्रूर्ट के मेेड़ मैं तबसे जादा हम अपने को ही जुटलाने से रोक रहे होगे। जी, जी, और इसलिए ये scientific method में बहुत जोर है कि ये जो science किया गया है, उसकी आलोचना करने का मौका मिलना, वो आलोचना करने की संभावना होनी चाहिए, उसके सवाल उठाने की संभावना होनी चाहिए, तो ये जो किस तरह से hypothesis लिखते हैं, किस तरह से theories बनाते हैं, और किस तरह से प्रयोग करते हैं, उसमें इसकी संभावना होनी चाहिए, कि उसका अलोच ना कर पाएं तो उसे falsifiability कहते है ना जी जी तो उस पर आते हैं तो जैसा कि आपने बूला निहार ये तो Francis Bacon जो 1600 में उन्होंने ये scientific method को codify किया था तो जो आपने 4 steps बताए पहले तो observation के basis पे आप एक problem लिखते हैं उसके बाद hypothesis और फिर test hypothesis और फिर उसके उपर आप निश्कर्ष निकालते हैं तो ये आपने समझा है अब इसमें सबसे बड़ी बात है आप scientist भी तो इंसान है आप ऐसी hypothesis निकालेंगे जो आपको पहले आपको लगता है ऐसा ही है तो आप ऐसी hypothesis निकालेंगे और ऐसी testing करेंगे कि वो आपकी hypothesis सही ही prove हो जाए तो इसको आप कैसे avoid करेंगे ये बहुत ही जरूरी बात है जो science और non-science या pseudascience से फर्क करता है तो इसके लिए scientific method में कुछ चीज़े हैं जो hypothesis या जो प्रयोग में होनी चाहिए जो हम बात कर सकते हैं और उसके अलावा विज्ञान में और भी काफी सारे विज्ञान की जो प्रयोग है उसमें और भी चीज़ें हैं जो ज्यादा ज्यादा मजबूत करता है कि ऐसी गडबल ना हो तो जैसे कि एक आपने कहा falsifiability तो जब अगर आप hypothesis बना रहे हैं या कोई scientific theory बना रहे हैं तो वो ऐसा होना चाहिए कि उसकी आलोचना कर पाएं तो कोई प्रयोग होना चाहिए जिससे कि अगर ये hypothesis सही नहीं है तो पता चल पाए कि ये सही नहीं है जैसे कि मान लो एक hypothesis है कि God exists, भगवान है ये falsifiable नहीं है क्योंकि अगर भगवान नहीं है तो अब साबित कैसे करें कि भगवान नहीं है तो ये सही hypothesis नहीं होगी तो falsifiability मतलब कि कोई प्रयोग होना चाहिए जिससे कि वो साबित कर पाएं कि वो सही नहीं है तो उसको नकारा जाने की संभावना होनी चाहिए और ये सवाल अच्छा भी और ये सवाल भी अच्छा है कि इससे पड़ा चलता है कि हर चीज scientific method से नहीं होती है अब भगवान है या नहीं है ये श्रद्धा का मामला होती तो इसलिए ये श्रद्धा और science में था कभी-कभी मिलावट नहीं करनी चाहिए और अगर मिल जाए तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि क्या क्या है ये भी भाटिक है अच्छा तो निहार इसमें एक null hypothesis भी हम लोग अक्सर सुनते है तो ये null hypothesis क्या है इसकी क्या जरूरत है science के method में तो जैसे अब vaccine ले लीजिए ठीक है तो हमें जानना है कि ये vaccines काम करती है या नहीं तो उसके लिए अब randomized control trials करते हैं कि मानलो कुछ लोग को, 1000 लोग को बुलाया अब randomly 500 लोगों को vaccines दिया बाकी 500 को कुछ पानी दिया या प्लसीब हो दिया और फिर हम देखते हैं कि जो 500 लोग जिनको vaccine दिया उनमें से किसको आगे चलके COVID आया और जिनको नहीं दिया उसमें से किसको COVID आया अब इस समय से आगे ये जो भी आकड़े आए उसका analysis करके हमें कुछ नतीजा बनाना है तो अब उसके लिए ये null hypothesis और जो कहते हैं alternate उसका काम आता है तो null hypothesis कहता है कि कुछ नहीं है यानि कि इसमें vaccine और placebo का कोई फर्थ नहीं है तो वो null hypothesis हुआ और हम ये मान के चलेंगे अगर कुछ और जानकरी नहीं है तो हम null hypothesis मान के चलेंगे और फिर ये सब जो आकड़े आए हमारे पास उससे हम statistical analysis करेंगे और देखेंगे कि ये null hypothesis को हम reject कर सकते हैं किया तो statistical analysis करके फिर हम बताएंगे कि हाँ null hypothesis सही नहीं है और हमें इतना confidence है हमारा जो नतीजा है उस पर तो जब तक ये नहीं किया हम null hypothesis मान के चलेंगे कि हाँ कुछ नहीं है तो ये बहुत काम आता है हिंदी में समझने में निहार कितना आसान लग रहा है बोलो कि कुछ नहीं है वो null hypothesis मेरे को तो complicated अब खुद translate करना पड़ता है दिमाग में ये null hypothesis में ऐसे तो ये तो आसान आपने बड़ी भाशा में बता दिया कि ये कुछ नहीं है तो पहला हमारा अनुमान है कि कुछ नहीं है बहले मान के चलते हैं कुछ नहीं है और देखते हैं वो अनुमान गलत साबित कर दिया तो यानि कुछ है जी, बिल्कूल बड़ी है और इस तरह से सोचने में काफी फाइदे हैं एक मुंक्य फाइदा ये है कि मानलो, किसी ने एक प्रयोग किया जिसमें कि हजार लोग की जगा सिर्फ दो लोगों को बुला है मानलो, ठीक है? experiment में सिर्फ दो subject है मानलो, अब क्या है कि उन सिर्फ दो लोग में से एक को vaccine दिया, और ऐसा हो सकता है कि या तो दोनों को एक ही नतीजह आया, या तो vaccine वाले को COVID नहीं आया, और placebo वाले को COVID आया, पर अब इतने ये इतना छोटा sample size है, इतने कम subjects हैं, उससे तो अब इतना कुछ कह नहीं सकते हैं, ये तो बस random chance की वज़े से ही किसी को COVID आया, किसी को नहीं आया अगर अब मान लीजिए कि हम शुरुवात में ये मान के चलते कि vaccine काम कर रहा है, तो अब ये experiment के बाद भी हम कहते हैं कि vaccine काम कर रहा है, चूंकि experiment में तो कुछ जानकरी नहीं थी, तो वो तो गलत होगा ना, तो, इस टाइप का अविज्ञान तो बहुत common है, निहार जैसे Twitter पे लोग बहुत hypothesis देते हैं, फिर एक hypothesis देंगे, फिर होगे, अरे ये मैंने अपने गाउं में भी देखाता, ऐसे होता है, तो इसलिए ये पूरे विश्व में भी होता है, और फिर ये बन जाती है एक theory, तो ये अविज्ञान हो गया, तो इसमें क्योंकि कोई null hypothesis consider ही नहीं की थी, तो इस वाज़े हाँ जी, बहुत बढ़िया, तो ये अलग हो गया न, अगर हम सत्य की शोध करें, तो हमको पता है क्या है सत्य, और हम लोग शायद हमारा मन भी उस तरीके से चकाम करेगी, हम लोग उसी, वैसे ही असभूत ढूंडेंगे जो हमें वो सत्य की और उजागर कर पाए, तो हम लोग काफी गलतिया कर सकते हैं, ठीक है तो इसी से जुड़ा हुआ अगला सवाल विज्ञान और विज्ञान में हम लोगोंने बात की थोड़ी सी लेकिन क्या-क्या फरक है इन चीजों में क्या-क्या प्रिंसिपल्स आप देखते हैं अच्छे विज्ञान के लिए जी, जी तो एक हमने ये बात किया falsifiability, अब दूसरा एक principle जो काफी मुक्य है वो है predictability, ठीक है तो अब predictability क्या है तो मान लिजिए कोई theory है scientific theory जैसे कि big bang theory करके एक theory है, जो वो ऐसे कुछ नहीं होती है जो theory है, वो ऐसी होनी चाहिए कि उससे कुछ अनुमान आए कि आगे क्या होने वाला है ठीक है, आगे क्या होने वाला है उसकी कोई भविश्यवानी आए ताकि हम अभी आगे चलकर वो map सकें और फिर हम पता कर पाएं, यह theory सही या या गलत है तो predictability से falsifiability आ गई बिलकुल, बहुत बढ़िया हाँ, तो यह falsifiability यानि कि विज्ञान में कुछ भी हो ऐसा संभव होना चाहिए कि उसकी आलोच ना कर पाएं तो अब इसमें अनुमान आया और कई बार ऐसा हुआ है कि लोगों ने कुछ theory रखी है विज्ञानिकों ने, और theory इस हिसाब से रखी है कि तब तक जो पता था, theory वो सब को समझा सकती थी पर फिर वो theory से कुछ अनुमान आये जैसे कि ब्रह्मान का कैसे विकास होता है, उसके लिए पहले एक theory की steady state theory करके तो अब उससे कुछ-कुछ अनुमान थे और आगे चल कर वहग्यानिकों ने उस अनुमान से जो भी आता है वो मापा और पता चला कि नहीं, ये theory तो सही नहीं है, और उससे अब big bang theory आए और अब सब लोग big bang theory मानते हैं पर ये भी बहुत जरूरी बात है कि मानते हैं उसका मतलब ये नहीं कि ऐसा है कि सच ही है और और कुछ नहीं हो सकता, बार-बार हम अलग-अलग चीज़े मापते रहते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कहां ये theory टूटती है तो वही वो सत्य है, परम सत्य है वो कोई कहीं नहीं कह सकता लेकिन वो असत्य है अभी तक किसी ने साबित नहीं किया है तो हम लोग मान के चल रहे हैं कि शायद that's the best we know जी और उस पर काफी बरोसा है क्योंकि बहुत सारी चीज़े जो मापी गई है, बहुत सारे जो प्रयोग के नतीजे हैं, ये theory उन सब को समझा सकती है, इसलिए उस पर हमें काफी बरोसा है, पर पर हाँ परम सत्य नहीं है और इसमें ये example अच्छा दिया निहार क्योंकि अब जैसे ये ब्रह्मान का example है और इसी तरह से हमारी society में भी example होते हैं, हर चीज़ का प्रयोग नहीं बना पाते हैं, तो हमको कभी-कभी बस observations मिलते हैं, हम जैसे कोई चीज़ का, जैसे जो मैंने example दिया कि सामने का घर कितना दूर है, हम इंच टेप लेके ना आप सकते हैं, अब भाई ब्रह्मान में तो हम इंच टेप लेके नहीं जा सकते हैं एक जगे से दूसरी जगे तो हमको अनुमान लगाने पड़ते हैं, या फिर काफी लोग ये social sciences की भी बात करते हैं, वो भी एक चीज होती है, पर आप नहीं देख सकते उसमें वो science वाल, कभी कभी सवाल में science नहीं होती, क्योंकि आप नहीं देख सकते, experiment करके या फिर ऐसा नहीं बोल सकते कि ये, अगर ऐसा होगा, तो हमेशा ही ऐसा होगा जी, बिल्कुल, बहुत बढ़िया और जो आप सामानिय बात करें तो एक और है, कि जैसे हम सामानिय बोलचाल में ये शब्द theory और hypothesis कई बार उपयोग करते हैं पर जो उसका मतलब सामानिय बोलचाल में होता है, और जो विज्ञान में उसका मतलब होता है वो काफी अलग होता है और कई बार हमने देखा है कि सोशल मीडिया पे वगेरा इन शब्दों का जो उप्योग है विज्ञान में या सामाने बोलचाल में इन दोनों का मिश्रण हो जाता है तो एक उधारन पे उधारन है कि अभी इंडिया और साथ आफरिका के टेस्स सीरीज हुई ठीक है क्रिकेट माच हुए उसमें हम नहीं जिक पाई तो अब मैं कहूंगा कि मेरी थियरी है कि कप्तान केयल राहूल और कोच राहूल द्रविट दोनों नहीं थे इसलिए हम हार गए यह दोनों का नाम राहूल था इसलिए हायर गये पर अगर विध्यान के बारे में बात करें तो यह थियरी या evolution के बारे में तो लोग कहते हैं evolution तो बस एक theory है पर विज्ञान में जब आप theory कहते हैं तो उसका बहुत ही गहरा मतलब होता है बस एक theory नहीं है theory मतलब तो hypothesis हो कि उसको हम लोग अभी तक नकार नहीं पाया है तभी उसे theory कह रहे हैं और बहुत सारा वो समझा पाया है अभी तक यह अटकले नहीं है जैसे जिसे आम भाशा में बोलें यह अटकले नहीं है यह theory मतलब जब science की theory होती है तो एक थोस theory है जिसको बड़े लोगों ने ध्वस्त करने की कोशिश किये और वो फिर भी सेक्ड़ों साल से खड़ी हुई ह जी एक दम पढ़िया तो इसे social science में थोड़ा सा भटक जाते हैं यहाँ पर क्योंकि social sciences में जैसा कि हम लोग बात कर रहे थें experiments तो नहीं बन सकते हैं कुछ बन सकते हैं जैसे अभी RCT revolution तो काफी चला है social sciences में हम लोगों ने इसके उपर episode भी किया है कि कोशिश किये है लोगो बदलते हैं कि नहीं लोगों की जिंदेगी सवर्ती है कि नहीं शिक्षा से तो उसके लिए experiment किया जा सकता है तो control group होता है और एक placebo मतलब जो लोगों ने नहीं शिक्षा प्राप्ती है वगेरा वगेरा experiment हम लोगों ने किया है इस पर episode हम पता कर सकते हैं लेकिन हर बार आप experiment नहीं कर सकते पर फिर भी experiment करना क्या जरूरी है क्या हम लोग data वगेरा से पता कर सकते हैं कि हमें खुद से एक प्रयोग करना जरूरी है जो अगर ऐसा randomized control trial कर पाएं तो वो कहते हैं gold standard है वो सबसे बढ़िया है पर कई बार नहीं कर पाते हैं जैसे आप कहते हैं और ऐसा ब नहीं तो उसका अब आप randomized control trial नहीं कर सकते कि आपको जबरदस्ती आदे लोगो को पगड़ की cigarette पीओ ऐसा तो जबरदस्त में करते हैं तो उसके लिए क्या करते हैं कि वो observational studies करते हैं कि हमें observational studies मतलब यह data है और इसमें ऐसा लग रहा है कि हाँ cigarette पीने से lung cancer होता है पर फिर और क्या-क्या confounding factors हो सकते हैं वो देखेंगे confounding factor मतलब कि और क्या ऐसा है जो यह lung cancer समझा सकता है cigarette नहीं है और कुछ जैसे कि मान लो कि जो cigarette पीते हैं उनकी शायद कोई और भी आदत होगी और उसकी वज़े से lung cancer होता होगा तो cigarette से lung cancer नहीं हुआ पर वो दूसरी आदत से lung cancer हुआ तो ऐसा कोशिश करते हैं कि ऐसा जो भी confounding factor है वो पता कर पाएं और फिर उसको हटा पाएं डेटा से और फिर उससे कोई नतीजा लाने की कोशिश करते हैं तो यह observational studies काफी करते हैं पर हां यह gold standard नहीं है तो हमें इतना विश्वास नहीं रहता observational studies पे और इसलिए व cigarette से lung cancer का जो link मिला है उसकी वज़े से ना हो कोई और हो समझ में आ गया तो अब यह आप विज्ञान और अविज्ञान के बारे में बात कर रहे थे और आपने समझाया प्रेडिक्टेबिलिटी और फॉल्सिफाइबिलिटी बाकी और कौन सी चीज़ तो एक और है कि जब आप प्रयोग करते हैं तभी आप प्रयोग किया मानलो की प्रयोग सही से किया है तो उसके बाद प्रयोग से कुछ आकड़े आए और फिर वो आकड़े से आपको नतीज करनाए मालो मेरे दिमाग में ऐसे है कि मुझे साबित करना है कि शिगरेट से लंग कैंसर होता है तो मेरा जो आखडयाए उसमें से शायद मैं ऐसा कर सकता हो कि थोड़े कुछ जो कुछ सबजेक्ट के जो सैंपल है वे उन islands बोल सकता तो fairness मतलब यह बहुत ही जरूरी है कि किस तरह से आप उसको analysis करते हो तो उसके लिए विज्ञान में काफी सारी चीज़े अभी हो रही है जैसे कि एक यह बहुत बढ़िया चीज़ हो रही है कि पहले क्या होता था कि जो वैग्यानिक है वो hypothesis बनाएंगे और उसके बाद प्रय research paper जो है वो कोई और वैग्यानिक देखते हैं और उसकी आलोचना करने की कोशिश करते हैं ठीक है और इसके बार में बाद में बात कर सकते हैं इसे peer review कहते हैं तो अब इसमें सब कुछ-कुछ परेशानी होती थी क्योंकि जब उन्होंने सब प्रयोग किया और उसके बाद जो आंकड़े आए अब वो निन ले सकते हैं व्याग्यानिक कि कैसे उसको तोड़ना मरोड़ना है उन आंकड़ों को ताकि उनको जो नतीजा चाहिए वो मिले पर अब ऐसा हुआ है कि बहुत सारे विज्ञान के क्षेत्रों में कि आप अपना hypothesis बनाओ और आप पूरा लिखो आप अपना प्रयोग करने से पहले एक्सपरिमेंट से पहले वह लिखके इंटरनेट पे कुछ वेबसाइट्स हैं जैसे ओपन साइंस फांडेशन वहां पे आप डाल दो तो आप पत्थर की लकीर बन गई कि आपको क्या करना है जवाब देखके आप सवाल मत बदल जवाब देखके सवाल मत बदलो जवाब देखके आप अनालिसिस मत बदलो तो यह पूरा डाल दिया पत्थर की लकीर बन गई अब आप जाके प्रयोग करो तो उसके बाद लिखो और फिर पीर रिव्यू के लिए बेजो तो यह एक अलग तरीका जो आया है वो ऐसी जो विग्यानिक तरीका है यह भी हम समय के साथ और पुखता कर रहे हैं मतलब यह नहीं कि कोई एकड़म पत्थर की लकीर हमको दिख रहा है कि कुछ यह तो एकड़म ठीक दिखती है पर हम यह तरीका ऐसी चीजों के लिए यूज कर रहे हैं जहां पर यह तरीका भी थोड हम उसकी हदें धूंड रहे हैं कि कहां तक जा सकता है जी बिल्कुल तो विग्यान का ही एक भाग है जिसको कहते हैं मेटा रिसर्च जो की विग्यान पर विग्यान करते हैं तो मेरा भी थोड़ा विग्यान उसी पर है मेरा संशोधन उसी पर है विग्यान पर विग्यान कर और फिर उनको कैसे ठीक करें वह करना तो यह काफ़ी सारे लोग उसी पर काम करते हैं तो हां विज्ञान drills में यह बहुत अच्षी बात है कि हम बार-बार हम खुद्पे जांटते रहते हैं और पता करने की कोशिश करते रहते हैं कि क्या गडबड हो सकती है, क्या गडबड है कुद की आलोचना, जितनी हो सकते उतनी करते हैं, और फिर उसे ठीक करने की कोशिश करते हैं ठीक है, तो verifiability, ये भी शब्द मैंने सुना है जी, verifiability, तो verifiability मतलब कि मान लो अगर किसी वैज्यानिक ने कोई प्रयोग किया ठीक है hypothesis था प्रयोग किया तो अब उस वैज्यानिक को उनका hypothesis पूरा प्रयोग अच्छे से लिखना है कि क्या क्या किया एकदम ढंग से लिखना है और फिर आंकड़या है उसका analysis कैसे किया वो भी पूरा ढंग से विस्तार से लिखना है और फिर उसका research paper बनाते है तो ये सब अच्छे से विस्तार से इसलिए लिखना है ताकि अगर कोई और वैज्यानिक कहीं और है उनको वही का वही प्रयोग फिर से करना है तो वो ये देखकर कर पाएं वैसा का वैसा प्रयोग ही कर पाएं और ये बहुत ही जरूरी है विज्यान को मजबूत बनाने के लिए तो ऐसे कही सारे ऐसे मामले आये हैं जब किसी वैज्यानिक ने कोई hypothesis था प्रयोग किया और फिर उसका कुछ नतीजा आया और उसके बाद कुछ गड़ बढ़ती आपको एक उधारन देता हो तो कुछ साल पहले करीब आठ या दस साल पहले एक बिज्यान हुआ था तो उसमें सवाल ये था कि अगर मानलो मैं आपसे कोई सवाल पूछू जिसका जवाब मुझे नहीं पता तो मुझे सच जानना है आपसे तो अगर मैं सवाल पूछने से पहले अगर आपको कागस पे ये लिखके दूँ कि हाँ मैं सब सच कहूंगा और आप से उस पर हस्ताक्षर करवाओं तो क्या ज्यादा संभावना है कि आप सच कहेंगे ये सवाल और ये सवाल क्यों है क्योंकि यहां पे जो कार की इंशेरंस कॉम्पनी है वो ग्रहक से हर साल पूछते हैं कि आपकी गाड़ी कितनी मेल चली है और जितनी ज्यादा मेल चली है उतना के लिए इंसेंटिम pää रहा हुँ तो अगर मैं ग्रहक हूँ, तो मुझे पता है कि वो इंशेरंस कंपनी वाले आ के मेरी गाड़ी में नहीं देख सकते कि कितनी मेल चली है, तो अब मुझे इंसेंटिव है कि मैं थोड़ा कम बताओ, अगर 5000 चली है तो मैं 4000 बताओ, तो इंशेरंस कंपनी इसको यह करना था कि क कि मैं सच पूलने वाला हूँ, ठीक है, तो उन्होंने ये पूरा प्रयोग किया, और फिर कुछ आकड़े आए, और आकड़े से उन्होंने बताया कि हाँ, सच में काफी फर्क है, तो null hypothesis को reject किया, और बताया कि सच में काफी फर्क है, और ये बाद में अगर चाहिए, तो बात या नीती है, चलो हम भी ऐसा करवाते हैं किसी चीजों में, पर उसके बाद कुछ छे और वेग्यानिक थे, दूसरी दूसरी जगाओ पे, उन्होंने ये ही का ये ही प्रयोग करने की कोशिश की फिर से, और वेरिफाबिलिटी के वज़े से पूरा लिखा हुआ था, तो उन पता चला कि जो पहला एक्सपरिमेंट था, वो सही नहीं था, और वैसे उसके बाद, उसके बाद भी काफी दिल्चस्प कहानी है, कि उन्होंने ये भी पता किया लोगोंने, कि ये क्या गडबड थी, पर वो भी बहुत दिल्चस्प कहानी है, कि हमारे जो CID के ACP प्रदिय कि अब ये जो दूसरे सब वैग्यानिक है, उन्होंने पहले वैग्यानिक को बोला कि आपका जो डेटा है, वो पूरा का पूरा डेटा बाहर कीजिए, ठीक है, दिखा ये कि क्या था, क्योंकि इतना इतना फर्क है, आपके प्रयोग में और हम सब के जो नतीज हैं उसमें, तो उन्होंने डेटा बाहर किया, तो वो डेटा एक Microsoft Excel की फाइल थी, ठीक है, अब लोगोंने देखा कि ये Microsoft Excel की फाइल में, जो हर एक व्यक्ति का डेटा है, वो या तो एक Calibri font में है, या तो Cambria font में है, ठीक है, उन्होंने दो font देखी, अलग-अलग fonts की थी, फिर उन्हो आपका सही में 12,445 मील चली है आपकी गाड़ी, तो अगर आपको लिखना है, तो सामाने तोर पे क्या गरते हम राउंड करते हैं, 12,445 की जगा, 12,440 या 12,400 या 12,000 लिखेंगे, तो बहुत सारे ऐसे प्रयोग हो हैं, जिसमें देखा है कि इंसान सामाने तोर पे राउंड तो जो एक font था, उसमें ऐसा था कि काफी सारे राउंडिड नम्बर्स थे हैं और जो दूसरा font था, उसमें ऐसे बिल्कुल राउंड़िंग नहीं था, तो उन्होंने ये देखा कि जो दूसरा जो font था, उसमें जो मेल बताये थे, हां, उसका जो distribution है, वो ऐसा था कि जितने लोगों ने शुनिय और हजार के बीच में आकड़ा बताया था, उतने ही लोगों ने हजार और दो हजार के बीच में आकड़ा बताया था, उतने ही लोगों ने उनचास हजार से पचास हजार के बीच में आकड़ा बताया था, अच्छा, पचास हजार के बाद कोई भी नहीं तो यह तो बहुत ही अजीब साहिए उन्हें तो पर अगरा के जो आकड़े वह देखें कि सामानिय तौर पर जितना मील चला वह ऐसा तो कभी नहीं होता है तो उससे उन्होंने पता किया कि लग रहा है कि यह जो दूसरे फॉंट का पूरा का पूरा डेटा है वो नकली बनाया गया है और जो मील जो दिखाए ना वो शून्य से पचास हजार की बीच में कम्प्यूटर से एकदम बस कोई रैंडम नंबर चुना गया है जेनरेट कर द तो और नियार एक तो ये भी है कि जैसे साइकोलोजी है मनोवैग्यानिक स्टडीज में काफी बार ये इशू आता है वेरिफाइबिलिटी एक ऐसी चीज़े जहां पर कई बार ऐसे साइकोलोजिकल स्टडीज हुए हैं जो कि अगर किसी और कंटेक्स में किये जाया कोई औ और रिपीट करें तो वो सेम रिजल्ट या निश्कर्श नहीं आते हैं तो शायद ये वेरिफाइबिलिटी के दम पर और इंप्रूव हो रहा है साइकोलोजी जी बिल्कुल सही इसलिए वो जो प्रयोग करते हैं उसमें कि क्या कांटेक्स्ट है जब लिखते हैं प्रयोग क्या कांटेक्स्ट है वो भी अच्छे से बताना चाहिए तो एक उदारण है कि काफी साल पहले ज्यादा तर तभी संशोधन से यूरोप और अमेरिका में होता था तो तभी साइकोलोजी में बहुत सारे जो संशोधन था उसमें जो सब्जेक्ट थे वो अमेरिका और यूर एजिया में करने की कोशिश की तो बहुत सारों में पूरे विपरीत नतीजे आए तो अब कहते हैं कि जो पहले जो जो स्टडीज थी उनको वियर्ड स्टडीज कहते हैं वियर्ड वेल्दी एजुकेटेड ऐसा-इसा कोई फुल फॉर्म है कि ऐसे लोगों पे किया गया था तो बात अच्छी ये थी कि जब भी वो पहले प्रयोग थे तभी उसमें पश्ट तरी से लिखा गया था कि उन्होंने किन सब्जेक्ट्स पे ये संशोधन किया है कौन सब्जेक्स थे जैसे कि ये युनिवर्सिटी के ऐसे थे वगेरा तो उससे अभी हमें पता चलता है कि हां जो नतीजे हैं वो शायद यूरोप और अमेरिका के युनिवर्सिटी के विद्यार्थियों पर ये काम करता है पर अगर आप इंडिया में जाओ एजिया चाइना जपान कहीं और जाओ तो शायद नहीं करेगा तो हां जैसे आपने काई कांटेक्स बहुत जरूरी है औ अब कितना वह प्रूव हो गया कि गलत है लेकिन अब लेकिन इतने वह पॉपुलर है कि लोग अभी भी सच मानते हैं क्योंकि इतने सालों तक उसको सच माना गया और एशिया क्या वह यूएस के अंदर में भी दोबारा से कोई रिजर्ट दोबारा से मैच नहीं कर पाए औ इस तरह से बहुत सारे famous experiments हैं जो की verifiability में पकड़े जा रहे हैं अब क्यूंकि हम भी शायद कुछ चीज़े मानना चाहते हैं अगर हमको लगता यह ऐसा है तो इसमें नहार तुमको क्या लगता है social science के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है उसको वो science की हद ढूण रहा है या थोड़ा science शब्द को हमने खींचतान के यूज करिया है मेरे ख्याल से वो भी science ही कह सकते है अगर वो ठीक से scientific method उप्योग कर रहे हैं तब जैसे कि हमने पहले बात किया कि काफी सारे studies होते हैं जो observational studies करने पड़ते हैं रांडमाइज कंट्रोल ट्रायल नहीं कर पाते हैं पर उसमें भी जब आप पेपर लिखते हो तरह से लिखिए कि क्या-क्या अपने assumptions है जिसमें यह चलता है तो assumptions होते हैं कि जैसे कि कहते हैं कि हमने यह यह confounder निकालने के प्रयतन किया है और फिर assumption है कि अगर कोई और confounder नहीं हैं, तो हमारा नतिजह मानिये है, तो इस तरह से अब आम करता है, वो भी ठीक है, मतलब कई बार नहीं कर सकता है, ठीक है, तो अब आगे बढ़ता है आपने एक शब्ध का प्रेयोग या peer review, है नहीं तो डित गया nmoth day? तो पीर रिव्यू कैसे बोल सकते हैं सहीयोगियों की आलोचना बढ़िया है चलिए तो तो देखिए आप विज्ञान करते हैं तो उसमें हमने जैसे बात किया बहुत दो काफी मुख्या चीज है पहला कि आलोचना करते रहना सवाल उठाते रहना और दूसरा कि जो ठीक से ल कभी-कभी इन दोनों में से कुछ किसी में भी गलतिया हो सकती है ठीक है अभी वाग्यानिक भी इनसान है तो कुछ-कुछ गलतिया हो सकती है और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कुछ लोग जान-बूच के भी कुछ गडबड करते है ठीक है मेरा मानना है कि बहुत कम लोग है इसे जो जानबूश के करते है पर होता है इनसान है तो उसमें peer review और थोड़ा मजबूती देता है विज्ञान को इन परेशानियों के खिलाफ तो क्या होता है peer review तब मानली जी आप एक वैग्यानिक है आपने कुछ research किया संशोधन किया और फिर उस पर पेपर लिखेंगे तो प्रयोग किया, क्या आकड़े आया, क्या नतीजा यह सब कुछ अच्छे से आप research paper में लिखेंगे अब वो research paper आप किसी conference या journal में बेजेंगे तो conference या journal जो है वो बस paper छापने के लिए होता है और यह conference या journal क्या करेंगे कि आपका research paper लेंगे और फिर कोई और वैग्यानिक ह जो इस विशय पे काम करते होंगे या इस विशय के आसपास उनको आपका paper भेजेंगे और फिर वैग्यानिक को बोलेंगे कि यह research paper पढ़ो और इसकी आलोचना करो इसमें क्या कुछ गड़बढ है वो देखिए और बताइए तब वो वैग्यानिक यह करेंगे कभी-कभी हो अच्छा कहेंगे तो फिर यह paper छपेगा उसको कहते है published paper, peer-reviewed published paper कहते हैं यह पस peer review एक और तरीका है कि विज्ञान को कुछ भी गड़बड से बचाने का और भी मजबूत करने का इसमें लेकिन कभी-कभी इस process की भी आलोचना होती है ना निहार की क्यूंकि आप ही के एक शेत्र के बाकी वैग्यानिक हैं तो अगर आप कोई ऐसी नई चीज बोल रहे हैं तो उनको कभी-कभी रहेगा कि इसको मत publish होने दोना या फिर यह तो ठीक हमें नहीं लग रहा क्य क्योंकि उनकी खुद की इस्दत उससे डूब रही होगी तो यह सब भी या फिर वो उसका चाचा बतीजा होगा या मेरे दोस्त के department से होगा तो मैं अच्छा रेटिंग दे दूंगा फिर निहार मेरा पिपर को अच्छा रेटिंग देदेगा तो ऐसे भी हो सकता है जी जी कुछ लोग हैं जो जानबूज के भी गलत करते हैं जैसे कि सौरभ ने कहा कि मान लो कोई और पेपर है जो मेरे विज्ञान के विपरीत है तो मैं ज्यादा आलोचना करने की कोशिश करोगा या ऐसा भी होता है जैसे प्रणे ने कहा और ये अभी पिछले कुछ साल में काफी स पता चला है कि कुछ लोग एक समोह बनाएंगे और अपने बीच में समझाता करेंगे कि हम सब एक दूसरे का पेपर रिव्यू करने की कोशिश करेंगे और फिर एकसेप्ट कर लेंगे उसको बोलेंगे कि हाँ बहुत बढ़ी है जो भी हो बोलेंगे कि बहुत अच्छा है और इसके वज़े से बहुत परेशानिया भी हुई है तो अभी हाली में कंप्यूटर आर्किटेक्चर करके एक विज्ञान का भाग है उसमें यह हुआ था कि एक प्रफेसर था उसने उसके विद्यार्थी को फोर्स किया जबरदस्ती उसको बोला कि तुम्हें एक नकली प भेंडरे सनने विद्यार्थी को बोला कि तुमने यह जो सब लिखा दा ना सच्में करते ना चाहिए तो विद्यार्थी ने का यार आपने तो इतना सब बकवास किया इसमें, कि हमारे पास ये महान अर्किटेक्चर है, वो महान बनाया है, असली मैं सब बनाना तो ना मुम्किन है, कैसे बनाओ मैं तो इसके बाद बहुत ही दुखत गटना भी हुई कि वो विद्यार्ती ना आत्महत्या कर ली और फिर उसके बाद इस पर बहुत बड़ी जाच हुई और फिर ये सब बहुत सारी गड़बड बाहर निकली तो हाँ कुछ लोग हैं जो ऐसा गलत भी करते हैं और विज्ञान में ये हम बहुत ध्यान देने की कोशिश करते हैं कि ऐसा ना हो तो मेरा खुद का काम और कुछ और लोगों का विज्ञानिकों का काम ये भी है कि आजकल की artificial intelligence के उसे उप्योग करके कैसे पता करना कि किसी review में कुछ गड़बड है की नहीं तो ये जैसे विज्ञान पर विज्ञान करना अभी काफी लोग करते हैं क्योंकि विज्ञान की किसी भी भाग में गलतियां हो सकते हैं जानबूच के या गलती से और उसको कैसे पता करना कि कुछ गड़बड है और फिर कैसे ठीट करना उस पर काफी काम है तो विज्ञान को ज्यादा ज्यादा मजबूत बनाते रहना है इन सब परिशानिया से अच्छा तो निहार पियर रिव्यू में ऐसा क्यों है कि वो उसी डिपार्टमेंट के लोगों को सब्मिट किया जाता है तो लोगों को साइन्स भी समझ में आना चाहिए है उस फील्ड का तो वो तो मैं समझ गया कि अगर चार लोगों को भेजना है तो तीन ऐसे लोगों को बेजना है जो उस टाइब वो साइन्स कर चुके हैं एक और रिवीवर ऐसा हो सकता है जो शायद साइन्स समझता है लेकिन उस फील्ड से बिलकुल नाता नहीं रखता तो ऐसा नहीं होता गया थोड़ा डाइवर्सिफिकेशन से बहतर नहीं हो सकता गया पियर जी बहुत अच्छी बात की पहले तो उसी डिपार्टमेंट में लोगों को नहीं बेजते हैं तो उसमें रखते हैं conflicts of interest कि अगर मान लो मुझे पता है कि मैं और प्रणे एक ही युनिवर्सिटी में काम कर रहे हैं तो मैं सेम डिपार्टमेंट नहीं सेम फील्ड की बात कर रहा था मैं मतलब जैसे जी जी तो वो सही बात है और इसमें काफी सारा बहुत expertise पे होता है कि काफी सारा ऐसा जो विज्ञान होता है जिसमें जैसे computer science में मान लो artificial intelligence पे कुछ नया विज्ञान हुआ तो वो बस समझने के लिए उसका बहुत ज्यादा expertise चाहिए और उसमें इतना expertise नहीं है तो आपको इतना पता ही नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है तो एकदम general audience के लिए नहीं होता कुछ जो ऐसे research paper होते हैं वो ज्यादा general audience के लिए होते हैं वो हाँ जैसे आपने कहा ज्यादा broad लोग को जाएगा पर कई चीजों के लिए एकदम expertise जीए जो जितना नहीं होती है और फिर इसमें conflicts of interest का काफी उपयोग होता है जैसे कि कुछ भी पता चला कि कोई भी कारण से कुछ दो लोगों का conflict of interest हो सकता है तो बहुत ध्यान रखने कि उसको ना जाए ठीक है और निहार आपने जो paper लिखा था उसमें आप कहरे देगी कैसे artificial intelligence से इसे बहतर कर सकता है तो इसे मोटे तॉर पर समझा सकता है artificial intelligence कैसे मदब कर सकता है आपने गोड़े तो आपने ऐसमें कई तरह से उपयोग हो रहा है पहला तरह ये है कि बस चुनने में कि कौन से reviewer को कौन से reviewer को ये paper भेजा जाए तो यह काफी उपयुग हो रहा है कि देखे अब हजार ओ वैग्यानिक है ठीक है अब मैं इक इक गॉधूर चला रहा हूँ यह conference में हजार या दस हजार पेपर आए लोगोंने हजार या दस हजार पेपर इतना बेज़े तब मैं खुद बैठके ये हजारों पेपरों के लिए रिवीवर तो नहीं डोण सकता है तो अब आप आटिफिशल इंटेलिजेंस का उप्योग होता है तो उसमें जो हरे दूसरे वैज्यानिक है उनका जो पिछला जो भी संशोधन है वो और ये सब्मिट किया हुआ जो पेपर है वो उन दोनों को मिला और देखते हैं कि कितना मेल है उसमें और फिर आटिफिशल इंटेलिजेंस बताएगा कि हां प्रणे ये पेपर के लिए एकदम एक्सपर्ट है आप उसको दे सकते हैं तो यह पहला काम है आटिफिशल intelligence का कि बस बताने के लिए कि कौन सा जो reviewer है वो इस paper के लिए अच्छा है फिर एक और काम है कि जब reviewer review करते हैं तो उनको 80s तो देखना है कि इस paper में सब सही है या नहीं और उसके अलावा सामानिय तोर पे journal और conference कुछ और चीज़े देखने को कहते हैं जैसे कि देखने को कहत हैं कि कई क्षेत्रों में कि इसमें कितनी novelty है कितना नया जीज है कई क्षेत्रों में जैसे कि engineering में computer science में बस प्रयोग नहीं है वो research paper में मुख्य भाग होता है कि कुछ नया algorithm बनाना नहीं बस तो reviewer को यह भी देखना है कि कितना novelty है कितना नया है काफी चीज़े देखने को कहते हैं अब एक और परेशानी काफी होती है कि अलग-अलग रिविवर जो है उनके दिमाग में महत्व अलग-अलग होता है जो अलग क्राइटिरिया है उनका जैसे कि सारब को लगता है कि नवीनता इतनी ना हो पर पर बहुत अच्छे से लिखा ह होना बहुत मुख्या है जबकि प्रणे को लगता है कि ठीक है ठीक से नहीं लिखा तो कोई बात ने लोग समझ लेंगे पर नवीन तो होना बहुत जरूरी है अब एक पेपर आया जो बहुत नवीन है पर अच्छे से नहीं लिखा जो अगर सौरब को जाएगा तो सौरब इसको निकालो बखवास है जबकि प्रणे को जाएगा दोलेगा रहे क्या महान पेपर है तो इसको सब्जेक्टिविटी कहते हैं तो AI का उप्योग करते हैं कि यह सब्जेक्टिविटी कम करने के लिए कि AI पता करेगा कि हाँ देखो प्रणे बहुत जोर दे रहा है नमीनता कि वो चीजें पता करना तो उसके कई-कई अलग तरह से उप्योग हुआ है इसमें एक यह है कि कई बार लोग जब पेपर लिखते हैं तब जैसा मैंने कहा असली में प्रयोग नहीं किया बस कुछ ना कुछ उपस ऐसा बना के डाल देते हैं तो AI ने काफी सारा ऐसो को biology में कि इंसान के शरीर के अंदर जो cells हैं उसको देखकर उसका कुछ करना ठीक है तो उसमें अभी research paper में वो microscope से जो दिखा है वो cells की तस्वीरे भी डालते हैं अब कई बार यह पकड़ा है कि यह जो paper है उसमें जो cells की तस्वीर है वो तो 10 साल पहले वो paper छपा था उसमें ज के सब पकड़ने में मदद करता है या plagiarism पकड़ने में मदद करता है फिर अभी हमने यह भी बात किया कि कुछ लोग ऐसे समो बना के एक दुसरे का paper review करने की कोशिश करते हैं वगेरा तो वो सब भी कम करने में उप्योग हो रहा है बहुत बढ़ी है तो मतलब एक और तरी सब चीजे जो लोग शायद जाने अंजाने में जान बूच के कर रहे हैं उसे हम लोग कम कर सकते हैं तो यह पर पस एक बात की जो जान बूच के जो करते हैं मेरे हिसाब से इतना कुछ नहीं है तो बस यह मैं clarify करना चाहता हूं क्योंकि यह ऐसा नहीं लगना चाहिए हम बार बार यह प्रयत्न करते रहते करते रहते कुछ भी ऐसा गडबड हो तो इसको पता करें और इसको ठीक कर पाए बिलकुल बहुत अच्छी बात की और और वहीं यह continuous learning का process है जैसे कि मुझे एक और उदारन याद आया जब आप बात कर रहे थे जैसे कोविट के दौरा को लगता कि यह देखो कैसा है scientist इसको पता ही नहीं है पहले कुछ बोलते हैं फिर उसके बार एकदम उल्टा बोलते हैं लेकिन जैसा कि हम लोगों ने कहा कि science असत्य को निरंतर नकारने की कोशिश है बस वही है science है न तो पहले जो था असत्य वह हम लोग को था कि ठीक है उ उससे हमें यह result मिला था कि शायद cloth mask भी चलेगा लेकिन जैसे हमें और data मिला और सबूत मिले तो हमें पता बड़ा कि नहीं है तो यह actually science काम कर रहा था science की हार नहीं है यह science की जीत है लेकिन कई लोग को लगता अरे कैसे पहले तुम यह बोल रहते है अब यह बोल रहा हूँ यह तो मतलब हम नहीं मानेंगे आपको जी जी बिल्कुल और जैसे आपने पहले कहा था कि context भी निरबर करता है कि पहले का जो studies थे वो शायद डेल्टा वेरियंट पे थे अब कि अभी ओमिक्रॉन पे है तो वो भी फर्क है बहुत बड़ा यह प्रणे इसका ऐसा एक और एक्जामबल ऐसे मोब भी बहुत अच्छा देते हैं कि जैसे लोग बोलते हैं कि भई साइन्स वालों को क्या पहले साइन्टिस्ट लोग ही बोलते थे ना कि अर्थ फ्लैट है फिर उन्होंने बोला अर्थ का गोला इतना है अभी बोलते है तो लेकिन उसने काया कि यह सब भी जैसे जैसे हमारे प्रयोग बढ़ते जा रहे हैं, वो भी एक तरीके की एकुरेसी है, हम धीरे धीरे और ज्यादा जानते जा रहे हैं, तो कोई गोलाई भी है, वो अगर हम बहुत ही स्थूल, हम अगर बहुत ही पास से देखें, तो फ्लै बढ़ते जाते हैं, वो भी एक साइंटिफिक प्रोग्रेस का तरीका है, और उसका नतीजा है, यह नहीं कि इसका मतलब कि साइंस ने आज ये कह दिया, कल वो कह दिया, ऐसा नहीं है, तो आगे बढ़ते हैं निहार, और हम लोग यह जानना चाहते हैं, किन कारणों से विज्ञान होता है, जैसा कि हम लोग ने कहा कि जादातर तो कोई जान बूच के नहीं करता है, लेकिन कुछ न कुछ ऐसे कंस्ट्रेंट्स तो होंगे, इंसान हर बार सही तो नहीं होता, तो क्या ऐसे कारण आपको पता है, जो अब से सुनते हैं, जी, कई बार तो अब वि पता करना था कि उनके खुद के शहर में कितने प्रतिशत लोगों को कोविड है, ठीक है, उनको ये अनुमान लगाना था, तो उन्होंने सोचा, आप के सकर है, तो उन्होंने ये देखा कि कोविड का टेस्ट मिलना तभी बहुत मुश्किल था, पर उनको किसी तरह से उनके पास बहुत सारे कोविड टेस्ट उनको मिले थे, तब उन्होंने हर जगा इस्त कोविड स्ब्सक्राइब करें दो कि अगर अगर ऑभी लॉक्टाउन है मैं एक महींने से घर पे बैठा हुआ हूँ मुझे पक्का पता में कोविड नहीं है तो मैं वहां जाकर टेस्ट क्यों करवाँ sugar पर अगर मेरा कोई ऐसा काम है, मेरी ऐसी कोई नौकरी है, जिसमें जरूरत है कि मैं बाहर जाओं, दूसरी लोगों से मिलूं वगरा, तो मुझे जरूरत है कि मैं COVID टेस्ट करवाँ, क्योंकि काफी ज्यादा संभावना है COVID होने की मुझे, तो अब जो लोग वहां पर आये थ 25 प्रतिशत है, जो कहते हैं, तो उन्होंने पर पस पेपर लिग दिया, वो गलती थी और फिर पता चला, दूसरे वग्यानिकों ने कहा कि अरे ये तो गलत है, ऐसा आप नहीं कर सकते हैं, तो ऐसा कभी-कभी होता है कि जो प्रयोग है, उसमें गलती होती है, या प्रयोग क आपके दिमाग में कुछ है, और फिर आप शायद आपका एक्सपरिमेंट या उसी तरह से करोगे, जिससे कि वही नतीज आए, जो आपके दिमाग में पहले से है, तो वो वो बायस्ट तरह से आपकर डिजाइन हुआ, ताकि ज्यादा संभावना हो कि वही आए, और कभी-क कभी ये गलती से होता है, कभी कुछ जानबूच के भी होता है, तो जैसे कि एक उदारन है कि काफी साल पहले एक वैग्यानिक थे ब्रिटन में, और उनको पैसा मिला था कुछ ऐसे संगटनों से, जो वैक्सीन के खिलाफ थे, तब इन्होंने कहा कि मैं संशोधन करता हूं क कि वैक्सीन से क्या गड़बढ हो सकती है, और फिर उन्होंने तो एक पेपर लिख दिया कि हां कुछ बारा बच्चे थे, इनको ये वैक्सीन मिला, और सब को कुछ न कुछ बड़ी गड़बढ हुई, खिक है उन्होंने ऐसा पेपर लिख दिया, और फिर एक मशूर जर्न है, लांसेट, उसमें चप भी गया, तो पेर रिव्यू में गड़बढ नहीं पता चली, और ये चप गया, और उसके बाद बहुत ही बड़ा हाहाकार हुआ, इससे, तो इसकी वज़े से अभी बहुत सारे जो माबाप है, वो अपने बच्चों को वैक्सीन देना, बंद कर उसमें ऐसे ही बच्चों को चुना था उन्होंने, इसका कुछ ऐसा गड़बढ है, तो जब एक्सपरिमेंट किया, तो पहले से ही उन्होंने ऐसा चुन के रखा, कि नतीजा आये, कि हाँ, गड़बढ है वैक्सीन से, तो उन्होंने एक्सपरिमेंट सही नहीं किया, और फ बार वो पेपर को लोग अभी भी बोल देंगी, देखो, उस पेपर में पता चला था कि वैक्सीन से आउटिजम होता है, तो अभी ये विग्यान में ये हुआ है कि अगर आप कोई भी विग्यान कर रहे हो, तो आपको उसमें ये भी लिखना है कि आपको विग्यान के लिए पैसा कहां कहां से मिला है, ताकि दूसरे लोग ये भी बात देख पाएं कि अच्छा, इसको आंटि वैक्सिनेशन संगठन से पैसा मिला है, और ये आंटि वैक्सिनेशन बाते बोल रहे हैं, तो शायद conflict of interest हो सकता है, आपका AI मॉडल इसको जाचने की कोशिश करता है क्या conflict of interest को, जी जी तो conflicts of interest, AI मॉडल जो हैं आजकल conflicts of interest डूनने की बहुत कोशिश करता है कि कई अलग अलग तरह के conflicts of interest पता करने की कोशिश कर रहा है, जैसे कि मान लोगों पता करने की कोशिश करेगा कि प्रणे 2007 में सुरत कल में पढ़ रहे थे, मैं अभी 2007 में सुरत कल में काम कर रहा हो, पर यह ऐसी भी चीज़े डून के फिर conflicts पताएगा, हाँ, अगर वो LinkedIn सर्च कर लेगा तो उसको मिल जाएगा ऐसा है, जी तो ठीक है, और एक और निहार जैसे, मतलब यह तो कुछ लोगों ने जान बूच के किया था, जैसा आपने कहा, पर ऐसे भी होता है न प्रोफेसर बनेंगे, फिर paper भी जो निकालना है, उसमें आपको हमेशा एक धासू result दिखाना है, तो मैंने देखा है कि अब शायद science बदल रहा है और non-results, मतलब अगर आपका कुछ fail भी हो आए, hypothesis नहीं प्रू हो रही है, तो भी आप paper लिख सकते हैं, पर इतनी उसे acceptance नह परेशान यह है, पहला की गलती होना और दूसरा की गलत करना, तो इसमें गलती होने में क्या है कि जैसा आपने कहा कि कई सारा दबाव रहता है कि ज्यादा-ज्यादा paper लिखो और वो सबसे बड़े से बड़े conference या बड़े-बड़े journal में छपे, अब परेशान यह है कि कोविट ठीक होता है, तो अगर मैंने सही से experiment किया, प्रयोग किया, सही analysis किया और पता किया कि करेला और नीम्बु खाने से कोविट ठीक हुआ, तो वो तो एक्दम धासू हो गया ना, सब जर्नल बोलेंगे अरे, यह तो हमको चाहिए paper, क्या महान है, पर अगर मान लो मैंने से प्रयोग किया, करेले और नीम्बु खाया, और फिर पता चला कि उससे कोविट ठीक नहीं होता, तो यह एक positive result पे बायस होता है, कि जो positive result है कि हाँ, करेला और नीम्बु खाओ, तो कोविट ठीक होगा, वो ज्यादा धासू रहता है, तो उससे अभी कई परेशानिये होत होती है, कि जब peer review पे जाता है, तो reviewer को कई journal यह भी पूछते है, कि यह कितना दिलचस्प है, और अभी positive result है, तो ज्यादा दिलचस्प होगा, तो वो publish हो जाएगा, तब उससे क्या परेशानी होती है, उससे यह परेशानी होती है, कि अभी बहुत सारे जो छपे हुए result है सब positive है, और negative नहीं चपे है, पर असली में जब आप कोई प्रयोग करो, तो थोड़ा random chance ही है, कि भले ही असली में negative है, पर बस random chance से positive हो जाए, तो जो सब नतीजे चपे हुए हैं, उसमें बहुत सारे ऐसे भी हैं, जो बस random chance से आ गया है, तो ऐसा लोगों ने यह भी पता कि है, कि जो सब, मेरे कहल से psychology में सबसे पहले study हुआ था, कि जो सब papers छपे हुए हैं, जिसमें positive results है, उसमें काफी ज्यादा प्रतिशत जो paper है, वो असली में results सही नहीं है, बस random chance से positive हो गया, और फिर वो accept हो गया, क्योंकि positive था, यह पता कि उसके बाद अभी काफी journals, सब अप अपना सवाल लिखो, hypothesis लिखो, और आप कैसे यह प्रयोग करोगे, कैसे analysis करोगे, वो लिखो, और बस वो peer review के लिए बेजो, नतीजा नहीं, उसके बाद reviewer बोलेंगे कि हाँ, यह आपने जिस तरह से प्रयोग करने वाले हो, जिस तरह से analysis करने वाले हो, सब सही लग रहा है और वो reviewer उसको review करेंगे, और उसके बाद नतीजे डालो, चाहे positive हो, चाहे negative, जी, तो अब वो अलग कर दिया, तो बस मेरे paper में मैं लिखोंगा, कि मैं देखने वाला हो, कि करेले और नीम्बू से COVID ठीक होता या नहीं, अब reviewer आप है, पताएंगे, कि यह दिल्चत है या यह सही है या नहीं, जो मेरी प्रक्रिया है, तो ऐसे कई गलतिया होती है, कई बार, और कभी-कभी कुछ जान बूच के भी होता है, जैसे कि कई देशों में tenure के लिए, नौकरी के लिए, प्रमोशन के लिए, बस paper गिनते हैं, कि आपने कितने paper चापे, तो उससे, और यह सर लोग नकली paper बनाते हैं, तो जैसे कि अभी मैं पढ़ रहा था, चीन में कुछ company है, कुछ company है, जो नकली papers बनाती है, तो नकली paper वैग्यानिकों को बेचती है, कि आप अपना नाम लगा लो, हाँ, खुद का नाम लगा लो, इतने पैसे में, वहाँ पे इस तरह से पूरा ब कौन से वैग्यानिक है, जिसको मेरे paper में author बनना है, जिसको मेरे साथ सहयोगी बनना है, आप मुझे इतना पैसा दो, मैं आपका नाम डाल दोंगा इसमें, तो ये सब भी गलतिया होती है, और ये चीन में तो काफी सारी बाहर आई है, पर और भी जगा पर कभी-कभी होती ह हां, और भारत में predatory journals का भी problem रहता है न, कि आप, क्योंकि आपको paper ही publish करना है, तो मैं ही शुरू कर देता हूँ एक journal, उसमें आप publish हो जाएंगे, और फिर आप बता सकते हो, तो वो भी एक problem होता है, जी, जी, और हां, या तो कोई और company शुरू करेगी journal, और बोलेगी कि आ एक दम बक्वास लिखके चाप दिया, और भेज दिया journal पे, और वो actually publish हो गया, और फिर वो थाबित करने के लिए कि कई बार ये चीज़े ठीक से नहीं होती, तो ये भी पता बड़ा, और हिंदुस्तान में तो कहीं PhD, I mean, जो thesis हैं, वो भी मतलब नकल वाले तो बहुत बार निकले हैं प्रणे, तो ये भी परिशानी पाई गई है हिंदुस्तान में, क्यूंकि पेपर तो फिर भी काफी, मनला वैसे तो PhD thesis भी काफी लोग review करते हैं, लेकिन वहां भी होता है, तुम मेरे student का करते ना, मैं तुमारे student का pass करूए, जी, जी, तभी AI उसमें plagiarism में कम से चुपा हुआ है, जी, सही बात है, पर निहार इसमें आपको नहीं लगता economics से भी कुछ फायदा हो सकता है, जैसे अब देखें हम लोग reviewer की incentives को, आप reviewer को एक तो कोई पैसा नहीं दे रहे हैं, कोई incentive ही नहीं है कि मैं मैंनत से review करूँ, तो दूसरे incentives जादा है, कि मैं मेरा चाचा बती जाए, तो मैं उसको थोड़ा favor कर दू या बगरा बगरा, तो economics से भी शायद कुछ-कुछ incentives ठीक किये जा सकते हैं, अगर reviewer का काम जहां तक मुझे पता है, monetary benefit नहीं होता हूने, कुछ भी नहीं कर सकते हैं, तो वो क्यों इतनी महनत करेंगे कि मैं ठीक से review करू, सब procedure चेकर हो, क्या फायदा है, मुझे क्या फायदा है, आप मेरे को उसमें points तो नहीं दे रहे हैं, उसके लिए मेरी promotion उसकी वेज़े से तो हो नहीं देगे, जी, सामान्य तौर पे तो reviewer बस इसलिए review करते हैं, क्योंकि विज्ञान को और मजबूत बनाना है, सामान्य प्रायतना है, कि एक website है, जिसमें कि किसने कितना papers review किये, वो सब लिखा हुआ होता है, तो इसलिए leaderboard की तरह, तो उनको उम्मीद है कि अगर कोई ऐसा है, जो बिल्कुल review नहीं कर रहा है, तो वो भी सामने आए, है ना, लोग को पता चला है, यह व्यक्ति तो review नहीं कर रह कुछ और website है, जिसमें कि जो review लिखे हुए है, वो सब public बना देते हैं, कोई भी देख सकता है, हर एक paper का review कोई भी देख सकता है, तो उससे भी उनको उम्मीद है कि reviewer को पता है कि मेरा review सब देख पाएंगे, तो अब शायद better review करें, कुछ जगा पे reviewer का नाम भी public बनाते ह हैं, उसमें और कुछ परिशान यह हो सकती है, पर reviewer का नाम भी public बनाते हैं, ताकि अब और भी incentivize ठीक से काम करने का, कुछ कुछ जगा पे पैसे भी कोशिश खिया है, पर अभी तक इतना कुछ चला नहीं है, क्योंकि अभी incentives बहुत बदल जाते हैं अगर पैसा दिया तो, मुझे सही में विज्यान को अच्छा करना है, वो मेरा अभी motivation है, या मुझे अभी पैसा कमाना है उसके लिए, काफी कौन लोग करेंगी review अभी, कैसे करेंगी काफी बदल जाता है, तो incentives कहां, जैसे आपने कहां, बहुत बड़ा problem है, काफी लोग कोशिश कर रहे हैं अलग निहार तुमने की, incentive ज़रूरी नहीं है ना, पैसे का हो, साख का reputation का भी incentive हो सकता है, तो ठीक है, अब आगे बढ़ता है, भौत कुछ समझने में मिला, अब एक हम लोग research के pipeline के एकदम शुरुआत में आ जाते हैं, PhD के उपर, तो ये एक सवाल था कि विज्यान करने के लिए PhD किस तरह कामदार साबित हो सकती है, और क्योंकि PhD तो एक German system है, 200-300 साल पुरा नहीं, आजकल का science शायद बदल गया होगा, क्योंकि पहले एक इनसान एक paper लिखता था, अभी कितने 50 लोग मिलके एक paper लिखते हैं वगेरा वगेरा, तो PhD के बिना आजके दौर में हम अच्छा विज्या नहीं कर सकते हैं, आपको क्या लगता है? कैसे करना इतना सीखने को नहीं मिलता है, तो PhD में काफी सीखने को मिलेगा कि विज्यान कैसे करते हैं और उसका अनुभव मिलेगा, और ये ज़रूरी है और ये काफी काम आता है क्योंकि विज्यान करना, research, संशोधन करना, सामानिया, course लेना, class में जाना, exam लिखना उससे अलग है, तो क्या-क्या सीखने को मिलता है, क्या अनुभव मिलता है, तो पहला तो ये है कि हम ये scientific method सब सीखते हैं, और इससे फिर हमें पता चलता है कि किस तरह से सही तरह से विज्यान करना, पर उसके अलावा और भी कई चीज़े हैं, जैसे कि अगर आपने homework किया, या आ ऐसे सामानिय तोर पे होते हैं, जिसका जवाब प्रोफेसर को या टीचर को पता है, क्यों एक्दम closed-ended होते हैं, जबकि जब आप संशोधन कर रहे हो, बहुत ही open-ended सवाल होते हैं, तो वो open-ended सवाल से कैसे deal करना, उसका काफी अनुभव मिलता है, जो काफी जरूरी होता है एसा अनुभव, दूसरा यह है कि संशोधन में ये भी काफी जरूरी है, कि आप सवाल क्या पूछते हो, उसकी भी बहुत भूमिका है, क्या सवाल पूछते हो, प्राब्लम formulation कहते हैं उसको, तो क्या सवाल पूछते हो, किस तरह से पूछते हैं, वो बहुत जरूरी है, वो काफी संचोधन गणित पे भी है तो कई बार ऐसे गणित के सवाल होते हैं जिसका जवाब तो किसी को नहीं पता दुनिया में और मैं भी महीनों तक अटका रहता हूं कभी सालों तक लोग अटके रहते हैं तो अब उसमें क्या करें कैसे कैसे अलग-अलग से सोचें इसके बारे में इस सबका भी अनुभाव पिएचडी के समय मिलता है पर पिएचडी कर रहे है तो यह है कि संचोधन का अनुभाव तो अगर मान लो आपको कहीं और ऐसे ही मिलत अब दूसरे स्टेप पे आ जाते हैं प्रोफेसर के इंसेंटिवस के बारे में तो अब इस पे एक संस्थागत रूप से आप देखे तो आजकल का जो प्रोफेसर है उनमें तीन चार फंक्शन्स एक साथ लाद दिये गए एक तो उन्हें टीचिंग भी करनी है एक तो उन्हे इवालुएशन टीचिंग पे नहीं होती उनके पेपर पब्लिकेशन पे होती है फिर उन्हें पेपर पब्लिकेशन के लिए ग्रांट्स प्रोपोजल लिखने पड़ते हैं तो मुझे लगता है संस्थागत रूप से थोड़ा कमजोर ढाचा है क्योंकि कई बार मतलब मैंन ये भी scientific statement नहीं है लेकिन कई बार ऐसा observe किया है कि लोग जो प्रोफेसर्स हैं वो टीचिंग को थोड़ा ऐसा भार समझते हैं कि यार कोई सेमिस्टर में वो सेशन पढ़ाने है वगरा वगरा तो आपको क्या लगता है कि ऐसा disambiguate करने की ज़रूरा देखा है कि जो research है और एक ही प्रोफेसर सब कुछ कर रहा है जी तो इस पर तो काफी चर्चा वगरा हुई है और कुछ-कुछ university है जैसे मेरी खुद की university यहां पर कुछ लोग है जैसे मैं जो दोनों करते हैं पर कुछ खासकर research professor ही है कुछ खासकर की teaching professor ही है ठीक है पर उसमें एक बात है कि जो मेर जो पगार आता है university से वो खासकर teaching से आता है ठीक है और पर जैसे आपने का मेरा जो promotion वगरा होता है वो ज्यादा तर research पे होता है teaching भी देखते हैं सनने के teaching नहीं देखते हैं अगर teaching काफी खराब किया तो हाँ वो काफी खराब होगा मेरे tenure और वगएरा के लिए junction देखते हैं पर ज्यादा research पर होता है तो पैसा कहां से आता है वो देख तो टीचिंग से आता है फिर दूसरी बात कि ये ग्रांट का जो आपने कहा वो भी अलग-अलग देशों में अलग-अलग तरह से है तो जैसे कि मेरे ख्याल से भारत में जब मैं IAC में मैंने मास्टर्स किया था तभी जो विद्यार्थियों को जो फंडिंग है जो सैलरी है वगरा वो सरकार से सिधा आता था उम्हें प्रोफेसर्स उसके लिए ग्रांट्स नहीं लिखते तो जबकि अमेरेका में हम विद्यार्थियों के फंडिंग के लिए भी हमको grants लिक नहीं होती है तो अलग-अलग सरकारों ने अलग-अलग किया है तो उसमें कुछ-कुछ अभी यूरोप में ऐसा भी प्रयोग कर रहे हैं कि जो grants जो देते हैं उसमें काफी सारा randomness डाले कि मानलो 100 लोगों ने grants के लिए apply किया तो उसमें फिर review होगा सबसे बढ़िया भी इसको grant दे देंगे नीचे वाले 30 को नहीं देंगे और बीच में जो है उसमें से randomly कुछ लोगों को ऐसे चुनके देंगे यह सब भी होता है तो लोग अलग-अलग इस तरह से प्रयोग कुछ-कुछ experiment कर रहे हैं अब देखता है यह कहां जाता है वाँ बहुत अच्छा लगा निहार आपसे बहुत कुछ सीखने मिला इसमें और दावा है कि हमारे listeners को भी अच्छी लगेगी यह विज्यान पर विज्यान की पुलिया बाजी तो इसी मुद्दे पर फिर खतम करते हैं इस एपिसोड को बहुत बहुत शुक्रिया निहार बहुत मज़ा आया निहार एकदम विज्यान का विज्यान बहुत बढ़िया से आपने समझा है बहुत भी धन्यवाद की मुझे यहां पर बुलाया और आपसे बात करने में बहुत बढ़िया मज़ा आया और मैं अपने दर्शकों को एक और चीज़ कहना चाहँगा निहार ने अभी हालिया एक यूट्यूब चैनल शुरू किया है मशीन लर्निंग इन हिंदी पे हम लोग लिंक तो शेर करेंगे तो अगर कोई सीखना चाहता है मशीन लर्निंग और वो भी हमारी आम बोलचाल पुल्यावाजी वाली हिंदी में तो निहार का चैनल ज़रूर दिखे जी धन्यवार प्रहें और बस एक बात की मैंने इस तरह से बनाया है और प्रयत्म है कि कोई भी सीख पाए बच्चे बुड़े आप कोई भी नौकरी करते हो कुछ भी करते हो सीख पाए इसके लिए computer programming जानने की जरूरत नहीं है या कोई भी गणित जानने की जरूरत नहीं है बिल्कुल ज़रूर चेक कीजिएगा लिंक हम अपने show notes में डालेंगे थैंक यू दन्यवाद पर उनके courses को जरूर चेक कीजिए और अगर आप पुल्याबाजी में शामिल होना चाहते हैं तो हम से कनेक कीजिए पुल्याबाजी at gmail.com पर या फिर at पुल्याबाजी ट्विटर पर शुक्रिया अबतानर भजाफ बबड़ाजी को जरू प्राफूबाजी प्रफूला डिस्क्राश्पादाज प्रफूला इसक्तूमी हैं बभी तोपिसों में चाहते हैं स्मारे विजिए, एशदार इसीत को जरूंझाजी ऑूसीज झाहते प्रफूंबाजीज जो आटे में टीर on whatever platform you're listening to us and check us out on YouTube. You can check a list of all our channels at ivmpodcast.com slash YouTube. And finally, we'd like to thank our sponsors this week, Banku Parodayan, HDFC Life Insurance. Thank you so much for making this possible. You're the people pleaser, right? Oh, yeah. Or then desperately seeking the one. Oh, wait. You're the one who doesn't think they're ever good enough. So much drama. And for what? Is it doing you any good? Listen to me. I'm Chetna. your favorite positive action coach yes, I'm the one who has been dropping all those truth bombs on every episode and it's time you learned to say no to drama that's also what my podcast is called and a new episode is out every Monday and Wednesday on the IBM Podcast app, website as well as all major podcasting platforms